नमस्कार, GUDDI KI POTLI यूट्यूब में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए ladies socks छः से सात नंबर तक के छः से सात नंबर पैर के लिए बूट का वीडियो लेकर आई हूँ। इस सॉक्स को बनाने में मैंने वर्धमान की वूल का प्रयोग किया है और इस सॉक्स को यहाँ से शुरू करते हुए बनाया है। इसकी ankle की लेंथ बहुत अच्छे से बनकर आई है। अगर ankle की लेंथ ज़्यादा होती है तो बूट पैर से उतरेगा नहीं। प्लस नीचे से इसके जो तले की शेप है बिल्कुल एक साथ आएगी। आप भी बनाएं, आपकी शेप भी बिल्कुल इसी तरह से आएगी। फंदे बिल्कुल सिंपल डालने के बाद पहले हमने इसका ये बॉर्डर बनाया, फिर हम इसको नीचे की तरफ लाते चले गए। पहले इस चीज को बनाया, फिर हमने इसको दो भागों में डिवाइड किया। उसके बाद हमने उंगली और अंगूठे की प्रॉपर लेंथ बनाते हुए हमने इसको कंप्लीट किया है और आ, बिल्कुल प्रॉपर शेप दी है। ऐसा नहीं है कि यहाँ से चोंच निकल रही हो और जो पहनने के बाद सुंदर नहीं लगता। बिल्कुल प्रॉपर शेप देने के साथ हमने इस बूट को बनाते हुए कंप्लीट किया है। इसको बनने में टोटल वूल 60 ग्राम लगी है। तो आइए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यदि आप और भी बूटीज देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में इसका लिंक दिया है, आप उसको टच करके क्लिक करके भी देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्लेलिस्ट लगी है। यहाँ पर मैंने एक बूट पूरा कंप्लीट किया हुआ है। एक बूट पूरे का पूरा मैं आपके सामने बनाऊंगी। बूट बनाने के लिए मैंने अपनी सिलाई पर 46 stitches लिए हैं। इसके ऊपर मैंने 10 रो बिल्कुल उल्टी उल्टी बनाई है, 2, 4, 6, 8 और 10। उसके बाद दो मार्कर लगाए हैं। 21 फंदे इधर से छोड़ने के बाद मार्कर लगाया है, 21 फंदे इधर से छोड़ने के बाद मार्कर लगाया है और सेंटर में मेरे पास 4 फंदे हैं। इसके ऊपर अब हम अपने इस मार्कर के इस साइड के फंदे प्लस इस साइड के 21 फंदे जो हैं इनको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे और जो हमारा बीच का ये है, ये जो चीज है, ये हम सीधी सीधी बनाएंगे। ये हमारे 4 फंदे ही चलेंगे और इधर इस साइड हमेशा एक एक फंदा करके बढ़ता रहेगा। 21 है, 22, 23, 24, 25, इस तरीके से फंदे हमारे बढ़ते चले जाएंगे। तो सबसे पहले हम उल्टा उल्टा बनाते हुए 21 फंदों को कंप्लीट करेंगे और एक रो मैं आपके सामने बना रही हूँ।
21 फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक जाली डालेंगे, फिर हम मार्कर अपनी सिलाई पर लेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। इस साइड पहले मार्कर अपनी सिलाई पर लेंगे, फिर धागा अपनी ओर करेंगे और फिर एक जाली डालेंगे। जाली डालने के बाद इस साइड की 21 फंदे हमें उल्टे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करने हैं। यहाँ पर इस रो में हमारे दो फंदे बढ़ गए हैं। इस साइड हमारे पास 22 फंदे हो गए हैं, इस साइड भी 22 फंदे हो गए हैं। रॉन्ग साइड से रो नंबर सॉरी जो नेक्स्ट रो है वो हमें उल्टी उल्टी बनानी है। सारी रॉन्ग साइड हमेशा ही हमें उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करनी है। सीधी साइड से दूसरी बार हम अपने फंदों को बढ़ाने लगे हैं। दूसरी बार उल्टा उल्टा बुनते हुए हम 22 फंदों को आ, उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। 21 फंदे उल्टे, ये जो हमने फंदा जाली से बनाया था इसको भी उल्टा बना लेंगे। धागा दूसरी तरफ करके एक जाली डालेंगे। आ, मार्कर अपनी सिलाई पर लेने के बाद चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। इस साइड हम मार्कर अपनी सिलाई पर लेंगे, धागा अपनी ओर करके एक जाली डालेंगे और सारे के सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से हमें सारी की सारी रो उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करना है और इसी तरह से बनाते हुए हमको पांच बार अपने फंदों को बढ़ाना है। पांच बार फंदे बढ़ाएंगे तो दस फंदे बढ़ जाएंगे। छियालीस फंदे मेरे पास अब है, बाद में मेरे पास फोर फिफ्टी सिक्स छप्पन फंदे हो जाएंगे। तो पहले मैं पांच बार अपने फंदों को बढ़ाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने अपनी पांच जाली कंप्लीट कर ली है, एक, दो, तीन, चार और एक पांच। अब मेरे पास सिलाई पर इस तरफ छब्बीस फंदे हैं, इस तरफ भी छब्बीस फंदे हैं, सेंटर में मेरे पास चार फंदे हैं। अब हम उल्टा उल्टा बनाते हुए सबसे पहले छब्बीस फंदों को हम उल्टा बनाएंगे और इस रो में हम अपने बूट की इस डबल जाली को बनाना स्टार्ट करेंगे। छब्बीस फंदे उल्टे बनाने के साथ ये वाली जाली हम लगातार बनाते रहेंगे। धागा दूसरी तरफ करके एक जाली और इस बार हम दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और दो। यहाँ पर हम एक जाली बना लेंगे।
दो फंदे सीधे, एक, दो। और यहाँ पर हम धागा अपनी ओर करके एक जाली बनाने के साथ इस तरफ के 26 फंदे उल्टे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे और वापसी भी उल्टे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। और इस बार मेरे पास सिलाई में तीन फंदे बड़े हैं, एक, दो, तीन। इस बार हम रॉन्ग साइड से सॉरी सीधी साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए 27 फंदे उल्टे बनाएँगे। तो पहले मैं 27 फंदे उल्टे कंप्लीट कर लेती हूँ। 27 फंदे उल्टे बनाने के बाद यहाँ का, यहाँ की जाली बिल्कुल पहले की तरह बनाएँगे, धागा दूसरी तरफ करके एक जाली। इस पर हम दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और दो। ये जो हमने जाली बनाई है, यहाँ पर दो फंदों के बाद एक जाली, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर करके एक जाली, दो फंदे सीधे बनाने के बाद इस साइड धागा अपनी ओर किया, एक जाली बना ली और इस साइड के सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे, प्लस वापसी हम रॉन्ग साइड बनाते हुए वापसी आएँगे। अब हम यहाँ से सीधी साइड से 28 फंदों को उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर 28 फंदे कंप्लीट कर लेती हूँ। 28 फंदे बनाने के बाद पहले की तरह एक जाली, दो फंदे सीधे, एक और दो, एक जाली बनाने के बाद पहले सेंटर में एक फंदा था, अब तीन फंदे हो गए, एक, दो, तीन, एक जाली, दो फंदे सीधे, एक, दो बनाने के बाद एक जाली बनाने के बाद इस साइड के भी सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे और वापसी के रो भी हम उल्टे बनाते हुए लेकर आएँगे। ऐसा हम आठ बार करेंगे, जिसमें से हमने तीन बार कर लिया, एक, दो और तीन। पाँच बार मैं और करूँगी। इस साइड की जाली हम लगातार बनाते रहेंगे। इस साइड की टोटल जाली मेरे पास तेरह हो जाएँगी, तेरह जाली ये और आठ जाली ये। यहाँ पर मैंने अपनी आठ जाली बना ली है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। आठ जाली डल बनने में पंद्रह फंदे बने हैं। सात जाली इधर से है, सात जाली इधर से है, चौदह और एक ये कॉमन है पंद्रह जाली। उसके बाद मैंने फंदों को दो हिस्सों में डिवाइड किया है। एक तरफ मैंने ये आठ फंदे आए हैं और एक तरफ सात फंदे हैं। टोटल फंदे कितने हैं? चवालीस फंदे इस तरफ हैं और तैतालीस फंदे इस तरफ हैं। सबसे पहले हम पहले की तरह उल्टा उल्टा बनाते हुए अपने इस फंदे तक हम उल्टा बनाएंगे। यहाँ तक उल्टा बनाने के बाद इस इस साइड हम अपनी जाली को दो बार बनाएंगे। धागा अपनी ओर करके ये हमने एक जाली बना ली है और ये सिलाई बनाएंगे हम सीधी, यहाँ तक सीधी बनाएंगे। और रॉन्ग साइड हम सारी की सारी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। और उल्टी बनाते हुए पहले हम यहाँ तक आएंगे, फिर हम यहाँ पर एक बार जाली और बनाएंगे। यहाँ पर मैं दूसरी बार जाली बना रही हूँ। बनाने के बाद अब हमारा जाली बनाने का काम जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। और इसके बाद उल्टा उल्टा बनाते हुए हम ये रो वापसी आएंगे। इसके ऊपर अब मैं सात रो बनाऊंगी, इसलिए मैंने एक मार्कर लगा लिया है ताकि जब मैं सात रो बनाऊं तो मुझे पता चल जाए। एक आ, सीधी साइड से एक उल्टी साइड से बनाते हुए जब मैं सात रो कंप्लीट कर लूंगी तो मैं अपनी रॉन्ग साइड पर आ जाऊंगी। फिर हम आठवीं रो अपनी रॉन्ग साइड से बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। इसके बाद हमको जाली नहीं बनानी। इस साइड जाली मेरी पंद्रह बार बनी है और इस साइड जाली हमारी दस बार बनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और एक दस। इस तरफ पंद्रह बार है, इस तरफ दस बार है। तो पहले मैं सात रो उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करूंगी। जब मैं सात रो बना लूंगी तो इस मार्कर के ऊपर इस तरह की चार सरी कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ से पहली लाइन मैं आपके सामने बना रही हूँ।
बस इसी तरह से बनाते हुए सात रो कंप्लीट करनी है। एक रो हमने कंप्लीट कर ली है और छह रो हम और कंप्लीट करेंगे, वो भी उल्टी उल्टी बनाते हुए। यहाँ पर मैंने अपनी सात रो कंप्लीट कर ली है, दो, चार, छह और एक सात। सात रो कंप्लीट करके अब मैं रॉन्ग साइड आ गई हूँ और रॉन्ग साइड से रो नंबर आठ में हम अपने छह फंदों को बंद करेंगे, दो, चार और दो, छह। उल्टा उल्टा बनाते हुए ही बनाएँगे और छह फंदों को बिल्कुल लूज बंद करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छह। छह फंदे बंद करने के साथ हम ये सारा का सारा ये रो जो है उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। तो इसी के साथ ही हमने अपनी ये जो जाली बनाई थी, जाली के ऊपर हम अपनी आठ रोज कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अपनी आठ रो कंप्लीट कर ली, दो, चार, छह और आठ। अब मैं अपनी इस साइड आ गई हूँ, सीधी साइड आ गई हूँ। सीधी साइड से आठ रो बनाने के बाद इसके ऊपर मेरे को छह रो बनानी है, जिसमें से एक रो बिल्कुल उल्टी उल्टी बनाते हुए बनाऊँगी और वापसी भी उल्टा उल्टा बनाते हुए आएँगे। ना कोई फंदा बढ़ाना है और ना ही कोई फंदा हमको कम करना है। तो इसी तरह से बनाते हुए पहले मैं दो रोज और कंप्लीट कर लेती हूँ। छह रो में से मैंने दो रो बना ली है। इसके ऊपर मैं चार रो बनाऊँगी, एक सीधी साइड से, एक उल्टी साइड से, फिर एक सीधी साइड से, एक उल्टी साइड से। और जब मैं सीधी साइड से अपनी रो शुरू करूँगी तो हम दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा कर लेंगे, एक फंदा हम कम कर लेंगे, जिससे हमारी थोड़ी सी एड़ी की शेप आ जाएगी। एक फंदा कम कर लिया। अब ये रो सारी की सारी मैं उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करूँगी और वापसी भी पूरा बनाऊँगी। फिर हम इसके ऊपर अपनी रो नंबर पांचवी बनानी शुरू करेंगे। यहाँ पर मैंने अपनी चार रो कंप्लीट कर ली है। अब मैं अपनी रो नंबर पाँच जब शुरू करूँगी तो यहाँ से एक फंदा फिर से कम कर लूँगी।
एक फंदा बंद करने के बाद सारी की सारी सिलाई हम उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे और रॉन्ग साइड से रो नंबर छह कैसे बनाएँगे वो मैं आपके सामने बनाऊँगी। पाँच रो कंप्लीट कर ली है। अब हम रॉन्ग साइड से रो नंबर छह और आखिरी बना रहे हैं। इस रो में हम आठ फंदों को बंद करेंगे, दो, चार, छह और आठ, और फंदे बिल्कुल लूज बंद करेंगे। पहली बार हमने छह फंदे बंद किए थे, दूसरी बार हम आठ फंदे बंद कर रहे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक, सॉरी, छह, सात और एक आठ। आठ फंदे बंद करने के बाद ये रो हम सारी की सारी उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर मैंने अपनी छह रो कंप्लीट कर ली है। धागे को मैंने काट दिया है। अब इसके बाद हम अपनी इस साइड को बनाएँगे। इस साइड और इस साइड में एक रो का फर्क रहेगा। पहले मैं आ, ये वाले फंदे अपने स्टिच होल्डर पर ले लेती हूँ। सबसे पहले हम इस साइड अपने दो बार जाली को और बनाएँगे। सिर्फ जाली जाली का पोर्शन मैं आपके सामने बनाऊँगी, बाकी के उल्टे फंदे और रॉन्ग साइड वो हम स्किप करेंगे, वरना हमारी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सात फंदे, दो, चार, छह और एक सात फंदे बनाने के बाद एक जाली, दो फंदे सीधे, एक और दो, धागा अपनी ओर करके एक जाली बनाएँगे और सारी की सारी रो हम उल्टी बनाएँगे और वापसी भी हम उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। इसके ऊपर फिर हम एक बार जाली और बनाएँगे। जाली एक बार और बना रहे हैं। आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ फंदे बनाने के बाद एक जाली, धागा अपनी ओर करके एक जाली डालते हुए ये रो सारी की सारी उल्टी बनाएँगे और वापसी भी उल्टी लेकर आएँगे, फिर हम इसके ऊपर अपने बूट को आगे बनाएँगे। इस साइड भी मैंने इधर की जाली पंद्रह बार और इधर की जाली दस बार कंप्लीट कर ली है और एक मार्कर लगा लिया है। इसके ऊपर मैं सिक्स रोज ना कोई फंदा बढ़ाऊँगी, ना कोई फंदा घटाऊँगी, एक सिलाई उल्टी, सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी बनाते हुए पहले सिक्स रोज बनाऊँगी। जब सिक्स रो बनाऊँगी तब यहाँ पर इस तरह की तीन सरी बनकर कंप्लीट हो जाएँगी। यहाँ पर मैंने अपनी सिक्स रोज कंप्लीट कर ली है। हमने जो पहली बार बनाया था, यहाँ पर आठ रोज बनानी है, आठ रो बनाई थी। इस साइड भी मैं आठ रो बनाऊँगी। इसमें रो नंबर सात में छह फंदों को बंद करूँगी, दो, चार और छह। फंदे हम लूज बंद करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छह। छह रो छह फंदे बंद करने के बाद रो नंबर सात और रो नंबर आठ सारी की सारी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे तो हमारा इस साइड भी आठ रो का एक पैटर्न जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने अपनी आठ रो कंप्लीट कर ली है। इसके ऊपर मेरे को सिक्स रोज बनानी है, दो, चार, छह। सबसे पहले इस तरफ मैं तीन रो बनाऊँगी, सीधी साइड से उल्टी, उल्टी साइड से उल्टी और फिर सीधी साइड से उल्टी। तीन रो बनाने के बाद रो नंबर चार हम रॉन्ग साइड से आपके सामने बनाएँगे। यहाँ पर सिक्स रोज में से तीन रो बना ली है। अब मैं रॉन्ग साइड पे आ गई हूँ और रॉन्ग साइड से रो नंबर चार में हम एक फंदे को बंद कर लेंगे, कम कर लेंगे।
रो नंबर चार सारी उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करूँगी और छह भी उल्टी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे,
आप आपको याद है जब मैंने।
यहाँ पर मैंने अपनी पाँच रो कंप्लीट कर ली है। रॉन्ग साइड से रो नंबर छह बना रहे हैं। रॉन्ग साइड से जब रो नंबर छह बनाएँगे, एक फंदा हम फिर से कम कर लेंगे। बस उल्टा उल्टा बनाते हुए रो नंबर छह हम कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने आठ और छह चौदह रो के अपनी बिल्कुल दोनों साइड एक जैसी बना ली है। अब मैं यहाँ पर आठ फंदों को बंद करूँगी और फिर मैं इसको इसके साथ दो सिलाइयों पे जोड़ते हुए सारी नीचे की तल्ले को कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पर हमने इस साइड भी अपनी सिक्स रोज कंप्लीट कर लिए हैं। धागा मेरे पास इस साइड है। जैसे हमने यहाँ पर आठ फंदों को बंद किया था, इस साइड हमने जब स्टार्ट करी थी तो हमारे पास आठ फंदे थे, इस साइड मेरे पास सात फंदे थे, तो इस साइड में सात फंदों से बंद करूँगी। इस साइड एक फंदा कम है, इस साइड एक फंदा ज़्यादा था, इसलिए आठ फंदे कम किए हैं। इस साइड में सात फंदों को कम करूँगी। उसके बाद हम आ, दोनों पैरों को आपस में इकट्ठा करके बंद कर देंगे। पहले सात फंदे बंद करेंगे, एक ढीला बंद करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ और एक सात। इस सात फंदे बंद करने के बाद इस साइड भी मेरे पास सिलाई पर बत्तीस फंदे हैं और इस साइड भी मेरे पास सिलाई पर बत्तीस फंदे हैं। अब हम दोनों पैरों के इन सिलाइयों से आपस में हम इन दोनों फंदों को बंद करेंगे। इस फंदे को पहले हम अपनी इस सिलाई के ऊपर ले लेंगे और अब हम यहाँ से अपनी दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा करना शुरू करेंगे। बस इस साइड से दो फंदों का इकट्ठा एक फंदा करेंगे और पीछे वाला फंदा हम पलटते चले जाएँगे और थोड़ा ढीला ढीला बंद करेंगे। अगर हम टाइट बंद कर देंगे तो हमारे पैर का तला जो है वो छोटा हो जाएगा।
यहाँ पर हमने सारे फंदे बंद कर लिए, फंदे हमने बिल्कुल लूज बंद किए हैं। और अब हम इसी आखिरी जो हमारा स्टिच है इसी को हम खींच देंगे। धागे को मैंने काट दिया है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई हम इस साइड से करते हुए इधर लाएंगे। यदि हम इस साइड से करते हुए ऊपर जाएंगे तो इस साइड से हम जरूर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर देंगे, इसलिए ऊपर से नीचे लाते हुए हम अपनी सिलाई शुरू करेंगे। सिलाई करने के लिए सबसे पहले हम इसकी जो सीधी साइड है इसको अंदर कर लेंगे और रॉन्ग साइड है उसको हम बाहर कर लेंगे। और सबसे पहले हम इस किनारे को यहाँ से पक्का कर लेंगे। और पक्का करने से पहले अगर तो यहाँ पर धागा हो तो उसी धागे से सिल देंगे, अगर ना हो तो पहले हम इन धागों को अंदर कर लेंगे। किनारे को पक्का करने के बाद हम अपनी जुराब की सीधी साइड को बाहर निकाल लेंगे और उल्टी साइड को हम अंदर कर देंगे। यहाँ पर अब किसी भी एक साइड से हम सुई को बाहर ले लेंगे और बस दो धागे एक साइड से ले लेंगे और दो धागे हम एक साइड से लेते हुए पहले हम अपनी इतनी जुराब की सिलाई को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर हमने अपनी इसकी ये साइड कंप्लीट कर ली है। अब हम इसके अंगूठे की सिलाई करेंगे। अंगूठे की सिलाई करने से पहले सबसे पहले हम इसको उल्टा कर लेंगे। अंगूठे की जो सिलाई है वो हम रॉन्ग साइड से करेंगे। इस तरीके से उल्टा करने के बाद हम अपनी ये जो चेन है, एक साइड की चेन है, इसको इसके साथ मिलाएंगे और इस साइड की चेन को इसके साथ मिलाएंगे और इस तरीके से हम अपने अंगूठे और उंगली को अलग कर लेंगे। ये गलती कभी नहीं करनी कि हम चेन को चेन के साथ मिला दें तो हमारा जो बूट है वो बना बनाया <clears throat> खराब हो जाएगा। इसकी सिलाई हम कैसे करेंगे, रॉन्ग साइड से इसकी सिलाई हम बिल्कुल छोटा छोटा कच्चा करते हुए या जैसे थोड़े दो धागे पीछे से ले लिए, एक धागा हम आगे से ले लेंगे, एक धागा दो धागे पीछे से और दो धागे आगे से, एक धागा नहीं दो धागे आगे से लेते हुए पहले हम इसकी इस साइड की सिलाई कर ली। अब यहाँ पर हम यहाँ पर भी सेम तरीके से सिलाई करते हुए हम इसको पक्का करेंगे। बनाने का तरीका, सिलाई करने का तरीका बिल्कुल सेम है।
यदि आप और भी बूटीज देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में इसका लिंक दिया है, आप उसको टच करके क्लिक करके भी देख सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्लेलिस्ट लगी है। यहाँ मेरी जुराब बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब मैं इसको सीधा करूंगी और दूसरे पैर में डालकर आपको दिखाऊंगी। दोनों पैरों की शेप बिल्कुल एक जैसी बनकर आएगी, जरा भी डिफरेंस नहीं आएगा। जुराब बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स जरूर करें। जल्दी ही मिलेंगे GUDDI KI POTLI में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए GUDDI KI POTLI। नमस्कार, धन्यवाद।